हेलो बच्चों, कैसे हो आप? आज हम कक्षा पाँच सामाजिक ज्ञान की वर्कशीट हल करेंगे, पाठ Vayu Parivahan Antriksh ki aur. तो चलिए वर्कशीट हल करते हैं। प्रश्न एक, अंतरिक्ष यान क्या होता है? तो इसका उत्तर लिखेंगे, मनुष्य ने यात्री विमानों में बदलाव कर उन्हें अंतरिक्ष में जाने योग्य बनाया, जिन्हें अंतरिक्ष यान कहा जाता है। प्रश्न दो, अंतरिक्ष में जाने वाले सबसे पहले अंतरिक्ष यान का नाम लिखिए। तो इसका उत्तर लिखेंगे, अंतरिक्ष में जाने वाले सबसे पहले अंतरिक्ष यान का नाम रूस का स्पुतनिक है। प्रश्न तीन, अंतरिक्ष में जाने वाली सबसे पहली महिला का नाम लिखिए। तो इसका उत्तर लिखेंगे, अंतरिक्ष में जाने वाली पहली महिला का नाम वैलेंटीना टेरेस्कोवा है, वे रूस की थीं। प्रश्न चार, अंतरिक्ष यात्री नील आर्मस्ट्रांग ने चांद पर पहला कदम किस तारीख को रखा था? तो इसका उत्तर लिखेंगे, अंतरिक्ष यात्री नील आर्मस्ट्रांग ने चांद पर पहला कदम 21 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को रखा था। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न पाँच, किस देश ने पहला अंतरिक्ष स्टेशन तैयार किया था? तो इसका उत्तर लिखेंगे, रूस ने पहला अंतरिक्ष स्टेशन तैयार किया था। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न छः, मिलान कीजिए। यहाँ पर वाक्य दिए हुए हैं और हमें इनका सामने दिए गए वाक्य व शब्दों से मिलान करना है। पहला, अंतरिक्ष में जाने वाला पहला व्यक्ति, तो इसका मिलान करेंगे घ यूरी गागरिन से। दूसरा, अंतरिक्ष में पहला जीवित प्राणी, तो इसका मिलान करेंगे लाइका नाम का कुत्ता से। तीसरा, चांद पर पहुंचने वाला पहला व्यक्ति, तो इसका मिलान करेंगे ख नील आर्मस्ट्रांग से। चौथा, पहला अंतरिक्ष स्टेशन, तो इसका मिलान करेंगे ग उन्नीस सौ इकहत्तर से। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न सात, नीचे दिए गए चित्र को पहचानिए तथा इसके उपयोग लिखिए। तो इसका उत्तर लिखेंगे, यह एक कृत्रिम उपग्रह का चित्र है। बच्चों, कृत्रिम होता है मानव निर्मित, जिसका निर्माण मानव ने किया हो। इनकी सहायता से टेलीविज़न कार्यक्रम, टेलीफोन, दूरसंचार और मौसम की जानकारी मिलती है। कुछ गुप्तचर उपग्रह भी हैं जिनसे आपदा और सुरक्षा के बारे में सहायता मिलती है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
जीवन कौशल, मतदान एवं चुनाव। प्रश्न एक, भारत में मतदान करने की न्यूनतम आयु क्या है? तो इसका उत्तर लिखेंगे, भारत में मतदान करने की न्यूनतम आयु 18 वर्ष है। प्रश्न दो, भारत में मतदान कौन कर सकता है? तो इसका उत्तर लिखेंगे, भारत में मतदान वह व्यक्ति कर सकता है, पहला जो भारत का नागरिक हो, दूसरा जिसकी आयु 18 वर्ष या उससे अधिक हो, तीसरा जिसका नाम मतदाता सूची में हो। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न तीन, मतदाता के हाथ की उंगली पर अमिट स्याही क्यों लगाई जाती है? तो इसका उत्तर लिखेंगे, मतदाता के हाथ की उंगली पर अमिट स्याही इसलिए लगाई जाती है ताकि यह पता चल सके कि उस मतदाता ने अपने मत का प्रयोग कर लिया है और वह मतदाता दोबारा वोट ना डाल सके। चलिए आगे बढ़ते हैं। कोरोना जागरूकता अभियान। कोरोना से बचाव के लिए पहला, हमेशा फेस मास्क पहनें। दूसरा, हाथों को साबुन व पानी से बार-बार धोते रहें। तीसरा, भीड़ भाड़ वाली जगहों से बचें व सामाजिक दूरी बनाए रखें। तो बच्चों, ये वर्कशीट यहाँ कंप्लीट होती है। अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। अन्य विषयों पर बने हमारे लेटेस्ट वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और देखते रहिए हमारा channel knowledge kingdom. Thank you.